नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ इश्तियाक अहमद और आप देख रहे हैं Aaryaa News. रुक करेंगे देश और दुनिया की तमाम खबरों की तरफ। और वहीं आपको बता दें कि आज यूपी में नौ जिलों की करीब चौवन सीटों पर मतदान जारी और इस वक्त जौनपुर से बड़ी खबर सामने आ रही है, जहाँ पर जौनपुर की इस वक्त की बड़ी खबर, जहाँ पर मछलीशहर विधानसभा में ईवीएम खराब होने की जानकारी सामने आ रही है। वहीं आपको बता दें कि बूथ संख्या 45 जमालपुर में ईवीएम खराब होने की जानकारी सामने आ रही है। इसके अलावा आपको बता दें कि ईवीएम खराब करीब 30 मिनट की देरी से शुरू हुआ था मतदान, जिसके बाद अब मतदान शुरू हो चुका है। इसके अलावा आपको बता दें कि यूपी में सातवें और आखिरी चरण का मतदान जारी है और इस बीच जौनपुर से एक खबर सामने आ रही है, जहाँ पर ईवीएम मशीन खराब होने की जानकारी सामने आई। और वहीं आपको बता दें कि मछलीशहर विधानसभा में ईवीएम खराब होने की जानकारी सामने आई है। और वहीं बढ़ेंगे अगली खबर की ओर, जहाँ पर रूस लगातार हमले ने यूक्रेन की हालत खराब कर दी और अब खबर है कि यूक्रेन अपनी सेना में सीरियाई लड़ाकों की भर्ती कर रहा है। और वहीं दरअसल media agency the Kyiv Independent के दावा है कि रूस अब सीरियाई लड़ाकों की भर्ती अपनी सेना में कर रहा है और रूस इन्हें कीव को कब्जा करने की जंग में भेज रहा है। तो वहीं हाल ही में अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन ने ग्रीन सिग्नल देते हुए कहा था कि नाटो के सदस्य यूक्रेन में लड़ाकू विमान भेज सकते हैं, लेकिन यूक्रेन के पड़ोसी देश पोलैंड ने अपने विमान चालकों को यूक्रेन भेजने और अपने हवाई क्षेत्रों के इस्तेमाल की इजाजत देने से साफ इनकार कर दिया था। दरअसल रूस ने कल, कल ही कहा था कि नाटो से जुड़े मुल्कों की तरफ से यूक्रेन को सैन्य मदद दी गई तो वो जवाबी कार्रवाई करेगा। और वहीं यूक्रेन पर हो रहे हमलों के विरोध में अब नेटफ्लिक्स भी सामने आ चुका है। दरअसल नेटफ्लिक्स ने कहा है कि वो रूस में अपनी सेवा को निलंबित कर रहा है और कंपनी ने अपने द्वारा जारी किए एक बयान में कहा कि कंपनी ने जमीनी हालत को देखते हुए रूस में अपनी सेवा पर रोक लगाने का फैसला किया। और वहीं दूसरी तरफ टिकटॉक भी रूस में अपने प्लेटफॉर्म पर वीडियो बनाने और देखने से रोक लगा दी है। और वहीं फिलिस्तीन से भारत के लिए बेहद दुखद खबर निकलकर सामने आई है और विदेश मंत्रालय के अनुसार जानकारी दी गई है कि फिलिस्तीन में और भारत के राजदूत की मौत हो गई। और इस पर जानकारी देते हुए विदेश मंत्रालय ने बताया है कि फिलिस्तीन में भारत के राजदूत मुकुल आर्य को उनके दूतावास में मृत पाया गया है और इस पर भारत के विदेश मंत्री ने शोक भी व्यक्त किया है। और भारत के विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने ट्वीट करते हुए फिलिस्तीन में भारत के राजदूत मुकुल आर्य की मौत पर शोक व्यक्त किया।
और उन्होंने ट्वीट करते हुए लिखा कि फिलिस्तीन के रमल्ला में भारत के प्रतिनिधि श्री मुकुल आर्य के निधन के बारे में जानकर गहरा सदमा लगा है और वो एक उज्जवल और प्रतिभाशाली अधिकारी थे और उनके सामने बहुत कुछ था और मैं दिल से उनके परिवार और प्रियजनों के लिए संवेदना व्यक्त करता हूं और ओम शांति लिखा उन्होंने। और वहीं फिलिस्तीन के विदेश मंत्रालय ने एक प्रेस रिलीज जारी कर ये जानकारी दी है कि फिलिस्तीन राज्य में भारत गणराज्य के राजदूत मुकुल आर्य का निधन हो गया है, जिसमें फिलिस्तीन के विदेश मंत्रालय ने राजदूत मुकुल आर्य के निधन पर बहुत दुख और पीड़ा भी व्यक्त की है और उनका कहना है कि वो भारतीय विदेश मंत्रालय से आधिकारिक संपर्क करें ताकि मृत राजदूत के पार्थिव शरीर को उसके देश पहुंचाने की व्यवस्था पूरी की जा सके।